हलो गुड मॉर्निंग मा यूटूब फैमली कैसे हो आप सब मेरा नाम साधा आप और आप देख रहे हैं साधा ब्लोग तो आज फिर से एक नए ब्लोग में स्वागत है आपका बने रही है वीडियो पे आज ब्लोग ब्लोग जो है पूरा एंड तक जरूर देखा करें यार एंड तक देखें बहुत ही मज़ावान है वाला है ब्लोग में और चैनल पे नए है तो चैनल को प्रेस कर ले सस्क्राइब और घंटी दिख जाएगी घंटी को दबा कर और प्रेस कर ले उससे क्या होगा जब भी मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँगा नोटिफिकेश इसकी थोड़ी बहुत मरमत चल रही है अभी थोड़ा काम भी बाकी है इसमें लप लपाती धूप यहां की बहुत ज्यादा धूप है लप है लप तो बाबा धूप तो नहीं लग रही कर लोचने बाबा चलने है भैंस को चर आने के लिए और दूप बहुत तेज है तो देख सकता है मे पीछे पेड़ की च्छाय में आया हूं और इधर देख सकते है यह देखें और इधर आपर च्छाया है वहां पर दूप है और कुछ यह हैं मुफली जह लगता है इसमें फिर से पानी भना पड़ेगा और अभी तीन दिन पहले बारिश होई थी इसमें सचाई भी हो गई थी और फिर से देख सकते हैं सूख अशा लगा रहा है सूखने लगी है तो फिर से इसमें पानी लगाना पड़ेगा क्योंकि यह जमीन है यहां कि बिल्कुल बालू नहीं जानते हैं बालू रेता जिसको बोलते हैं रेता बालू भी बोलते हैं और रेता भी बोलते हैं क्या रियक्शन होगा जब उनसे हम कहेंगे फिलाली अभी तो यहां पर है नहीं अगर होते तो मैं आपको जरूर दिखाता और उनकी वीडियो कभी मैंने बनाई थी शायद यूटूब से पैसा यही होगा टाइटल शायद अगर जिसने नहीं देखियो तो जाके नीचे डिस बहुत देख सकते हैं आप बिलकुल जले जा रहे हैं और लाउंडा कहां गया यह है लाउंडा कहां है वही है यह कहां कर रहा है वही है तो लगए प्यास है अब थोड़ा सा पीते हैं पानी और फिर लेते हैं मज़े अब अब यह जो पर पानी लगा हुए पर शुलाओ उस ता हम यह वह साफ में रखता तक्या धूब में निकलो पशीना आजाता है और ऐसे यह करने के लिए लगती है तो उपर से डालो धूब नहीं लगती है ऐसे बड़ा मजा आता है इसे डालो च्छाया रहती है पीछे बाइक आ रही है गुट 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 देख सकते हैं इस सुछ रहे होगा यह क्या कर रहा है लड़का देख सकते हैं इसको भी ले लो ए यह निकला इसे मोटा मोटा अंकल मोटे अंकल थे मोटे अंकल यह सुहाना मौसम और चल रही है अपनी रेंजर यह देख सकते हैं, अभी मैं धर ही गया था पर इसी घर पर पड़ा था, फिर मैंने सोचा चलता हूँ, थोड़ा नहाया फिर उठाई रेंजर चल पड़ा, फिर थोड़ी दूर तक गया था, फिर वापत जा रहा हूँ घर पर, बाइक थी नहीं, तभी मैंने का साइ साइकल लेता हूँ, एक्सरसाइज भी हो जाएगी, और थोड़ा अच्छा लगेगा, तो इस वज़ा से मैं निकला था, तो भी तो घर जल रहे हैं, और साइकल से चलेंगे, हम किसी दिन मार्केट घूमने, फिर आप लोग को ब्लोग बना के दिखाएंगे, जब साइकल से मार्केट घूमने जाएंगे, फिर भी दिखाएंगे, तो चिडिया करतनी चूँचूँ, आवाजार ही होगी आप लोग को, मेरे पीछे देख रहे हैं, चिमनी बनी है, वो मील है गन्ना फैक्टरी, सुगर फैक्टरी मील, तो वहीं जाता है हमारा गन्ना, इधर भी गन्न भी नहीं आ रहा है, उपर से ये देख सकते हैं, ये हाल है गन्ने का, कैसे चलेगी, पैमेंट वो नहीं आता है, बहुत परिशान है किसान, तो आप लोग जो भी किसानों मेरे वीडियो पर कमेंट करें, मुझे भी बताएं, और चैनल पर नए हैं, चैनल को कर लिया करें, स सब्सक्राइब नहीं करते हो, दोस्तों के साथ बैठके देखते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो मुझे सब पता लग जाता है, यार, सब वाइटी स्टूडियो बता देता है, किसने देखा, किसने नहीं देखा, तो ऐसा बिल्कुल मत करें, और वीडियो को एड तक देखा करें चैनल को करें सब्सक्राइब और दोस्तों को भी फोन लेके सब्सक्राइब कर दिया करो यार तभी तो मज़ा आएगा और अच्छे अच्छी वीडियो लाऊंगा आप लोगों के लिए बस बने रहो वीडियो पर देखते रहो दमादम सब्सक्राइब करो यार तभी कुछ आगे बढ़ेंगे हम भी आप लोग के प्यार की ज़रूर थे मुझे बहुत जादा मेरी एक शोट वीडियो थी उस पर वन के व्यूस कंपलीट हुए थे तो मुझे बहुत अच्छा लगा था तो मेरे लिए अभी यह बहुत बड़ा नंबर है वन के जो है एक हजार अभी मेरे लिए बहुत बड़ा नंबर है तो आप लोग महसूस नहीं करते कितनी खुशी हुई मुझे अंदर से कि मेरी वीडियो पर वन के व्यूस मतलब बहुत ही खुशी हुई बहुत ही खुशी करो अपने घरवालों के साथ बैठके देखा करो और मैं ऐसे ही कुछ ना कुछ बक्चूदी वाले ब्लोग आप तक पहुचाता रहूंगा और आप लोग देखते रहें तो आज के ब्लोग में इतना ही मिलते हैं अगले ब्लोग में और मुझे कमेंट करके बताएं कि कैसा